हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्क स्टडी के बारे में। आखिर वर्क स्टडी क्या होती है? देखिए, इससे पहले वाले पार्ट में मैंने आपको बताया था कि जब भी हम किसी वर्कर की कैलकुलेशन करते हैं, हम अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ाना चाहते हैं, तो हम सबसे पहले टाइम के ऊपर फोकस करते हैं, हम अपनी क्वालिटी के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, हम डिफेक्टिव्स को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। हम ओवरऑल बात करें तो पूरे वर्क की स्टडी करना चाहते हैं, हम अपने काम को देखना चाहते हैं कि हम किसी भी काम को कैसे परफॉर्म करते हैं। तो ये ज़रूरी है कि हमें अपने काम के बारे में डेप्थ नॉलेज हो, तब जा कर के हम उसकी अच्छी रिसर्च कर पाएंगे, उसको अच्छा इम्प्रूव, अच्छी तरह से इम्प्रोवाइज़ कर पाएंगे। आइए इसी के ऊपर एक थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं। Work study is defined as that body of knowledge concerned with the analysis of work method and the equipment used in preparing a job. The design of a optimum work method is the standardization work method. It involves the search for better method in order to increase productivity. देखो, एक सिंपल लैंग्वेज में अगर हम बात करें तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि वर्क स्टडी क्या है कि हम अपने काम को और बेहतर बना सकते हैं, जितना अच्छा बना सकते हैं, जितनी अच्छी तरीके से हम अपने काम को कर सकते हैं, सेम क्वालिटी में या बेटर क्वालिटी में, बेटर प्रोडक्टिविटी के साथ, लेस टाइम कंजम्पशन के साथ, वही काम हमको करके दिखाना है। लेकिन ये काम करने के लिए हमको एक बार एनालिसिस ज़रूर करनी पड़ेगी कि आखिर हमारा काम है क्या, हमें काम करना कैसे होता है और किस तरीके से अपने काम को परफॉर्म करना है। नेक्स्ट आती है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ वर्क स्टडी। हम ऐसा क्यों करते हैं, हम वर्क स्टडी की क्यों, अ, क्यों करना चाहते हैं, तो इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट होता है to analyse the present method of doing the job in order to develop new and better method. जो काम हम कर रहे हैं, अगर हम चाहते हैं कि उससे बेटर तरीके से हम काम करें, तो पहले तो हमें ये पता होना कि हम काम क्या कर रहे हैं और हम कौन सा मेथड अडॉप्ट कर रहे हैं और इस मेथड में क्या इम्प्रोवाइजेशन करने की ज़रूरत है, ये इस मेथड को किस तरीके से बदलने की ज़रूरत है, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि आप सबसे पहले वर्क स्टडी करिए। सेकेंड पॉइंट आता है to measure the work content of a job by measuring the time required to do, to do a job and hence establish standard time. आपको याद होगा पिछले पार्ट में मैंने आपको स्टैंडर्ड टाइम कैलकुलेट करना सिखाया था। तो बेसिकली आप ये देखना चाहते हो कि आखिर आपका काम क्या है, इसमें इस काम को करने में कितना समय लगेगा, किस तरह के वर्कर लगेंगे, कितना एक्चुअल स्टैंडर्ड टाइम लगेगा, जिसके बेसिस पे आप ये मेथड डिटरमाइन कर पाओगे। ऐसा ना हो कि आप जो काम कर रहे हो वो काम होता है दस मिनट में और जो मेथड आप इंडल्ज करना चाहते हो पता चला उस काम को करने में लग जाए पंद्रह मिनट, तो बेकार हो जाएगा। ये ग्यारह मिनट बारह मिनट बिल्कुल बेकार हो जाएगा। हमें चाहिए कि जिस प्रोडक्टिविटी के साथ हम आज काम कर रहे हैं उसको और बेहतर कैसे बनाया जाए, उसको और डेवलप कैसे किया जाए। इसी तरीके से थर्ड पॉइंट आता है to increase productivity by efficiently utilizing human machine and material resources to achieve best quality product at minimum cost. भाई हर कंपनी, हर प्रोडक्शन हाउस ये चाहता है कि कम से कम टाइम लगे, ज़्यादा अच्छी क्वालिटी मिले और मिनिमम कॉस्ट कंज्यूम हो, मेरी, मेरी जो कॉस्ट लगे वो कम से कम लगे, हम अपने, अ, ह्यूमन रिसोर्सेज को अच्छी तरीके से एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली यूज़ कर पाएँ।
नेक्स्ट आता है टू इम्प्रूव ऑपरेशनल एफिशिएंसी। हम ये चाहते हैं कि जो काम हम कर रहे हैं बिना किसी प्रॉब्लम के, बिना किसी टेंशन के, बड़े आराम से, बड़ी स्मूथली हम ये काम परफॉर्म कर पाएँ। तो ये भी एक हमारा फोर्थ ऑब्जेक्टिव हो सकता है वर्क स्टडी का। नेक्स्ट टॉपिक आता है what are the benefits of work study. आखिर वर्क स्टडी को करने से हमें क्या बेनिफिट मिलेगा? सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, increase productivity and operation efficiency. आपने देखा होगा कि जब भी हम कोई काम करते हैं तो उसको पहले एक शेड्यूल बनाते हैं कि हाँ इस काम को हम कैसे परफॉर्म करेंगे। तो जब हमारे पास एक प्रॉपर स्टडी होती है तो ही हम उसकी प्रोडक्टिविटी और उसकी एफिशिएंसी को इम्प्रूव कर पाएंगे। नेक्स्ट फिर आता है कि हमारा इससे बेनिफिट क्या होगा कि हम अपनी कॉस्ट को भी रिड्यूस कर पाएंगे। भाई अल्टीमेट टारगेट मेरा यही है। Better man power and a capacity planning. ऐसा तो नहीं कि मैंने जिस काम को जिस पर्सन को दे रखा है वो काम वो पर्सन कर ही नहीं पाता है, तो ये भी गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि अगर मुझे मैक्सिमम कैपेसिटी यूज़ करनी है तो उसी पर्सन को देना पड़ेगा जो उस काम को अच्छी तरीके से जानता हो। तो सही मैन पावर यूज़ करना और सही तरीके से कैपेसिटी की प्लानिंग करना, ये भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। फेयर वेजेस, ऐसा तो नहीं कि आप किसी नॉर्मल अनस्किल्ड वर्कर को बुला करके आप स्किल्ड काम करवा रहे हो और उसको स्किल्ड जैसा पेमेंट कर रहे हो। अल्टीमेटली क्या हो रहा है, क्योंकि वो अनस्किल्ड है, वो स्किल्ड काम तो कर रहा है क्योंकि उसको शौक है करने का, प्रमोशन किसको नहीं चाहिए, पर वो काम उतना अच्छा कर ही नहीं पा रहा है। पेमेंट तो वो पूरी उठा रहा है पर काम उतना अच्छा नहीं कर पा रहा है। दूसरी चीज़ ये भी ज़रूरी है कि कोई पर्सन स्किल्ड वर्कर की जगह काम कर रहा है और आप उसको पेमेंट उतना ही कर रहे हो जितना अनस्किल्ड को कर रहे हो, तो ऐसा क्या होगा कि उस स्किल्ड पर्सन को आप डीमोटिवेट कर रहे हो, वो आगे चल के अच्छा काम नहीं कर पाएगा। आज तो ठीक है चल रहा है किसी तरीके से, लेकिन आगे चल करके वो अच्छा काम नहीं कर पाएगा और रिजल्ट ये होगा कि नुकसान कंपनी का ही होगा। तो ये भी ज़रूरी है कि आप उसके ऊपर एक स्टडी करिए। इम्प्रूव्ड वर्क फ्लो, आपका जो वर्क फ्लो है वो बहुत इम्प्रूव्ड होना चाहिए, वो सही तरीके से काम होना चाहिए। उसमें क्या और अच्छाइयाँ, बहुत क्या कमियाँ हैं, उनको जो दूर करने की ज़रूरत है, वो चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी। नेक्स्ट आता है रिड्यूस मटेरियल हैंडलिंग कॉस्ट। अगला स्टेप होता है कि आपकी जो मटेरियल हैंडलिंग कॉस्ट है वो आपको रिड्यूस करना है। देखो जब मैं मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट रिड्यूस करने की बात करता हूँ तो उसमें सब कुछ आ जाता है, यहाँ पे मटेरियल हैंडलिंग भी कॉस्ट भी आ जाता है कि जो हमारे मटेरियल का मूवमेंट है हम उसकी भी जो कॉस्ट कंज्यूम हो रही है उसको भी हम कम करना चाहते हैं। Provides a standard to measure labour efficiency, और हम ये चाहते हैं कि हमारे पास जो लेबर वर्क कर रहा है वो किस एफिशिएंसी से काम कर रहा है, उसका क्या स्टैंडर्ड्स हैं, क्या मेथड है, वो भी हमें अच्छे से पता हो। इसके लिए ज़रूरी है कि हम उसके ऊपर एक अच्छी सी एनालिसिस करके बैठे। तो ये हमें फ़ायदे होंगे, ये जो बेनिफिट्स मैंने आपको बताया वर्क स्टडी के, जो कि हमारे कंपनी के लिए हमेशा ही फ़ायदेमंद रहते हैं। होपफुली यहाँ तक की बातें आपको समझ में आई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे की और भी बातें करेंगे। Thank you for watching this video. Have a nice day.